हेलो दोस्तों, नायका के आईपीओ की अलॉटमेंट की प्रोसेस पूरी हो चुकी है। तो दोस्तों, जिन लोगों को भी नायका के आईपीओ का अलॉटमेंट हुआ है तो उन लोगों के लिए खुशी की बात है कि नायका के आईपीओ का जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम है वो लगातार बढ़ रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि नायका नायका के आईपीओ का जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम कितना चल रहा है। फिर दोस्तों बात करेंगे क्वेरीज की, मतलब जिन लोगों के भी आईपीओ अलॉट हो गया है पर उनका जो अमाउंट है वो फेल्ड दिखा रहा है, या इसके अलावा जिन लोगों के आईपीओ अलॉट नहीं हुआ है तो उन लोगों के पैसे अभी तक रिफंड नहीं हुए हैं, तो कब तक रिफंड होंगे, तो इन सारी चीज़ों की हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके ग्रे मार्केट के प्रीमियम की। तो इसका आज की तारीख में जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है सात सौ साठ रुपये पर शेयर, मतलब बहुत लंबी छलांग मारी है। सात सौ साठ रुपये इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है एक शेयर का। तो ये बारह शेयर का लॉट है, तो सात सौ साठ इंटू बारह करते हैं तो लगभग नौ हज़ार एक सौ बीस रुपये हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फ़ायदा बता रहा है, जो कि देखा जाए तो बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर हमें नौ हज़ार जैसा लिस्टिंग गेंस मिल जाता है तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात होगी और इतने दिनों के अंदर इतना प्रॉफिट बहुत ही अच्छा होता है। फिर दोस्तों बात करते हैं जिन लोगों के आईपीओ अलॉट हो गया है पर उनके अमाउंट फेल्ड दिखा रहा है, तो उन लोगों को टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, बाद में उनके पैसे काट लिए जाएंगे। मतलब जनरली ऐसा होता है, कभी कभी कभार ऐसा होता है कि हमारे आईपीओ अलॉट हो जाता है, शेयर भी हमारे डीमेट अकाउंट के अंदर आ जाते हैं पर पैसे नहीं कटते हैं, मतलब पैसे हमारे बैंक अकाउंट के अंदर ही रहते हैं, तो ये पैसे जो है बाद में काट लिए जाते हैं। तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, पैसे बाद में काट लिए जाएंगे और शेयर भी आपके डीमेट अकाउंट के अंदर आ जाएंगे। और फिर दोस्तों जिनके अभी तक पैसे रिफंड नहीं हुए हैं, तो दोस्तों आज रिफंड की डेट आज है, तो आज तक सबके रिफंड हो जाएंगे। अगर आज सबके रिफंड नहीं होते तो कल तक सबके रिफंड हो जाएंगे। फिर दोस्तों अगर कल तक सबके रिफंड नहीं होते तो हमारे जो यूपीआई मैंडेट के अंदर जो एक्सपायरी डेट है वहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हैं, तो लास्ट एक्सपायरी डेट जो होती है वहाँ तक आपके पैसे रिफंड हो जाएंगे। और दोस्तों अगर एक्सपायरी डेट पर भी हमारे पैसे रिफंड नहीं होते तो आप बैंक में जाकर चेक कर सकते हैं, वो आपको लास्ट डेट बता देंगे कि कब आपके पैसे वापस फ्री होंगे। बैंक के अंदर सबका पता चल जाता है कि हमारे पैसे वगैरह ब्लॉक हैं, तो वो सब अमाउंट पता चल जाएगा। तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, आप सभी के पैसे आ जाएंगे। अगर आपके पैसे कटे नहीं है तो वो भी कट जाएंगे, अगर आपके पैसे रिफंड नहीं हुए हैं तो वो भी रिफंड हो जाएंगे। मतलब किसी के पैसे कहीं नहीं जाएंगे, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों थोड़ी ही देर के अंदर लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी पर भी वीडियोस आ जाएंगे, मतलब लिस्टिंग वाले दिन हमें क्या करना है तो उस पर भी वीडियोस आ जाएंगे। तब तक के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ के अंदर।